अब तक जितनी भी वीडियो जा चुकी हैं सिरीज में या फिर आने वाली है या फिर इसके पहले भी मैंने कुछ वीडियो जो कि जंडर प्रेडिक्शन के ऊपर थें तो एक चीज में आप लोगों साथ क्लियर कर देना चाहती हूँ कि मेरा चैनल बॉय और गल में किसी भी तरह का डिस्क्रिमिनेशन नहीं करता है As you all know, I am a twin mom, I have a baby boy and a baby girl too तो that's why both kids are very special for me और आप लोगों से भी मेरी यही अपील है कि अगर आपके भी बच्चे हैं चाहे वो लड़का है चाहे वो लड़की है आपके खुद के हैं रिस्पेक्ट करिए उन्हें प्यार करिए भगवान जो देता है ना बहुत सो समझ के देता है जो भी चीज़ आप अपने लिए बेस्ट कर सकते हैं भगवान वो सब कुछ उपर से प्लान करता है तो इसलिए जो लोग इस तरह की वीडियोस देखते हैं या फिर उनकी भावनाई गलत हैं तो उनके लिए यह वीडियो नहीं है उन महिनाओं के लिए वीडियो है जो शायद कहीं न कहीं थोड़ी सी क्यूरेस होती है लाइक मी अगर किसी और प्रेगनेट लेडि को भी मैं सुन लेती हो ना क्यों वो उनको बेवी होने वाला है तो मेरे मन में यह आता है कि लड़का होगा या लड़की होगा इंपक्त बहुत सारी लेडिज हो जेंट्स हो सब के मन में यह आता है तो यह वीडियो से इस परपस के लिए है hope you understand तो नाव अभी वीडियो शुरू करते हैं जैसा कि मैंने पिछली वीडियो में बताया था और यह जो भी सीरीज जो चलने वाली है मेरी दोनों प्रेग्नेंसी को बेस्ट होने वाली है विकाज मेरी फर्स्ट प्रेग्नेंसी थी जो कि मुझे एक बेबी बॉय हुआ था और इस बार आम ट्विन मॉम जिसमें बेबी बॉय और गर्ल्स दोनों हुए है तो उस हिसाब से मैं अपने कुछ एक्स्पीरियेंस आपके साथ श शुरू होता है जिस वक्त आपकी वेजाइनल जो डिस्चार्ज होती है अगर वह वाटर ब्रोक होता है अगर पानी के जैसा आपका डिस्चार्ज होता है तो ऐसा एक्सपेक्ट किया जाता है कि यू आर वहीं पर ब्लीडिंग अगर हो जाए अगर क्रैंपिंग के जैसा प पहले की जो लीडीज हैं उनका ऐसा मानना था बट इस इस नौट हंडेड परसेंट रो कहीं कोई ऐसी रिटेन बात नहीं है लेकिन बहुत लोगों के साथ ये बाते सटीक बैठी हैं अब बात करते हैं कि मेरे खुद के परस्तल क्या एक्सपीडेंस थे जैसा कि मैंने बताए कि फर्स प्रिग्नेंसी मुझे बेबी बॉय हुआ था इस केस में भी जाने अन जाने मुझे नहीं पता था ये फैक्ट बट ये बाते सही हुई है पिछली बार मेरा वाटर ब्रोक हुआ था और मुझे यूरीन जैसा डिस्चार्ज आया था ऐसे सम्सिंपल पानी जैसा गि हुआ डॉक्टर ने मुझे कंपलीट एक डेट दिया हुआ था उसकी हिसाब से मेरी सर्जरी हुई थी विकॉस कुछ कॉंप्लिकेशन्स थे मेरे ट्विन प्रिग्नेंसी में तो इस बार मैं कुछ बता नहीं सकती हो कि वाटर हाया या बलड आया लेकिन मेरे क्या एक्स्प प्रिट स्माइ वाल